ओके सो हेलो एवरीवन, चलिए आज हम करने वाले हैं Keratin ट्रीटमेंट, जिसमें आप लोग को बोटॉक्स का भी आप लोग को पूरा प्रोटीन मिलेगा और Keratin का भी। तो कैसे करेंगे पूरा डिटेल में और एक स्ट्रेट लुक मिलेगा, देखते हैं, चलिए चलते हैं। तो दोस्तों आज आप लोग देख रहे हो जो हेयर्स आप लोग बिफोर का देख सकते हो कि कितना ज़्यादा फ्रिजी और रफ है। तो हम इसे अच्छी तरीके से शैम्पू कर रहे हैं और शैम्पू आप लोग क्लियरिफाई का Keratin का कोई भी शैम्पू कर सकते हो। मैं आपको प्रोडक्ट भी दिखाऊंगा कि मैं प्रोडक्ट कौन सा यूज़ करने वाला हूँ। काफ़ी बेहतरीन इसका रिजल्ट आता है और काफ़ी अच्छा लुक आता है। तो ये है हमारा Keratin का प्रोडक्ट जो हम लोग यूज़ कर रहे हैं। हम लोग क्लियरिफाई शैम्पू खाली ये है यूज़ कर रहे हैं, प्रोडक्ट हमारा दूसरा है। कौन सा दूसरा है वो आगे देखेंगे। आप लोग Keratin करते समय या फिर बोटॉक्स ट्रीटमेंट करते समय क्लियरिफाई का कोई भी Keratin शैम्पू यूज़ कर सकते हो। तो चलिए आप लोग को अच्छी तरीके से शैम्पू कर लेना है, जो भी डस्ट वगैरह है वो पूरा तरीके से क्लीन कर लेना है। दोस्तों आप लोग अगर अभी तक वीडियो पर लाइक नहीं किया तो जल्दी से वीडियो को लाइक कर लीजिए और चैनल पर पहली बार विजिट किया हो तो सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि काफ़ी ज़्यादा नॉलेजेबल वीडियो आज का होने वाला है। तो दोस्तों जैसे कि आप लोग हमेशा की तरह प्यार दिखाते हैं उसी तरह प्यार दिखाना, और जो लोग वीडियोज़ देख लेते हैं लेकिन सब्सक्राइब नहीं करते तो उन लोग प्लीज़ दोस्तों सब्सक्राइब करिए, क्योंकि काफ़ी नॉलेजेबल वीडियो रहते हैं और मेहनत काफ़ी लगती है वीडियो बनाने में। तो आप लोग को मैं इतना ज़्यादा नॉलेज दे रहा हूँ तो आप लोग का भी तो फ़र्ज़ बनता है ना कि चैनल सब्सक्राइब किया जाए, तो कर लीजिए subscribe. Thank you so much, आप लोग ने सब्सक्राइब कर लिया होगा और लाइक कर लेना है दोस्तों वीडियो को। तो चलिए हमने अच्छी तरीके से शैम्पू किया है अभी फ़िलहाल, और शैम्पू करके हमने 50% बालों को खाली टॉवल ड्राई किया है। टॉवल ड्राई यानी कि बालों को खाली हमने टॉवल से सुखाया है। और अब हम यूज़ कर रहे हैं ब्राज़ीलियन Keratin ट्रीटमेंट, जो कि आप लोग देख सकते हो केरा स्मूथ बहुत ही बेहतरीन तरीके से हम लोग यूज़ करने वाले हैं। और इस पर देख सकते हो प्रोटीन जो हमारा बोटॉक्स ट्रीटमेंट का भी प्रोटीन है, तो इसे हम लोग Keratin ट्रीटमेंट ही बोलेंगे, बस इसमें बोटॉक्स ट्रीटमेंट का भी थोड़ा बहुत प्रोटीन है, जो कि हमारे बालों को 50% तक 60% तक अच्छी तरीके से स्ट्रेट लुक दे पाता है। तो डिपेंड करता है हेयर्स के ऊपर। और इसका प्राइसिंग देख सकते हो कि अट्ठाईस हज़ार का इसकी एमआरपी है और काफ़ी महंगा प्रोडक्ट है, लेकिन इसका रिजल्ट भी उतना ही ज़्यादा बेहतरीन है। तो दोस्तों पहले आप लोग को प्रोडक्ट निकालने के पहले अच्छी तरीके से शेक कर लेना है। कोई भी प्रोडक्ट हो Keratin से रिलेटेड या फिर बोटॉक्स ट्रीटमेंट से रिलेटेड, आप लोग को पहले अच्छी तरीके से शेक करना है। शेक करने के बाद ही आप लोग को प्रोडक्ट निकालना है। तो चलिए हमने शेक कर लिया है। अब शेक करने के बाद जो कि जो भी प्रोटीन के मिलीलीटर्स जो नीचे बैठे हुए रहते हैं वो पूरी तरीके से मिक्स हो जाते हैं, इसीलिए हमें इसे शेक करना पड़ता है। तो शेक कर लिए हैं। अब हम पहले थोड़े क्वांटिटी में हमारा जो Keratin ट्रीटमेंट है उसे निकाल लेंगे। हमें हमेशा थोड़ा थोड़ा प्रोटीन ट्रीटमेंट ही निकालना चाहिए, क्योंकि अगर ज़्यादा क्वांटिटी में निकाल लोगे तो हेयर्स में अगर लगने के बाद बच गए तो वेस्ट हो जाएंगे। तो ये ध्यान रखना है आप लोग की थोड़ी थोड़ी क्वांटिटी में ही आपका प्रोडक्ट निकालना है, चाहे आप लोग स्मूथनिंग करिए, कलरिंग करिए या फिर आप लोग जो भी ट्रीटमेंट कर रहे हो, प्रोडक्ट आप लोग को बहुत ही ध्यान से और थोड़ा ही करके निकालना है। तो देख सकते हैं हमारा यहाँ पर प्रोडक्ट तैयार है, हमने रेडी कर दिया है। और यहाँ पर हमारा फिफ्टी परसेंट हेयर वेट है। जैसे कि मैंने आप लोग को बताया कि सिर्फ टॉवल ड्राई करना है और गीले बालों पर ही आप लोग को एप्लीकेशन करना है। तो दोस्तों वीडियो पर लास्ट तक बने रहना, तभी आप लोग को पूरा डिटेल में समझ में आएगा। आप लोग भी Keratin करते हो तो आप लोग को स्ट्रेट लुक और एक शाइनी लुक नहीं मिलता, तो क्यों नहीं मिलता आप लोग पूरा प्रोसेस देखोगे तो समझ में आएगा। जब भी वर्जिन हेयर पर आप लोग Keratin ट्रीटमेंट करो तो आप लोग का जो बाल है वो वेट रहना चाहिए फिफ्टी तक गीले रहने चाहिए। गीले इसलिए रहने चाहिए क्योंकि जब हम प्रोडक्ट लगाते हैं तो अच्छी तरीके से वो बालों में पूरा पेनिट्रेट हो पाए, हमारे हेयर्स में अच्छे तरीके से जा पाए। तो इसीलिए आप लोग को ड्राई हेयर्स पर नहीं लगाना है, आप लोग को 50 टू 40 परसेंट तक गीले बाल रहें उसी में आप लोग को आप लोग का प्रोटीन ट्रीटमेंट जो है वो लगाना है। दोस्तों कलर वाले हेयर हो या फिर ओवर प्रोसेस हेयर हो या फिर ड्राई डैमेज हेयर हो, वर्जिन हेयर हो, कौन से हेयर्स पर किस तरह से हमें प्रोडक्ट लगाना है और टेम्परेचर कितना रखना है, उसके लिए मैं डिटेल में एक वीडियो लाने वाला हूँ थ्योरी के हिसाब से, जिसमें आप लोग को पता चलेगा कि अगर कलर हेयर है तो उसमें बाल वेट कितना रखना है, अगर डैमेज हेयर है तो उसमें कितना वेट रखना है बाल, हमें ड्राई हेयर्स पर प्रोटीन कब लगाना है, सारा कुछ हम सेकेंड वीडियो बहुत ही जल्द ही Keratin के ऊपर लाने वाले हैं, जिसमें आप लोग को डिटेल में पता चलेगा कि हमें कौन से हेयर्स पर प्रोटीन हमें किस तरह से लगाना है। तो वर्जिन हेयर पर तो आप लोग को आज समझ में आ गया कि 40 टू 50 परसेंट तक गीले बालों में आप लोग को प्रोडक्ट यूज़ करना है, बट कलर वाले हेयर हो या फिर डैमेज हेयर हो या फिर ओवर प्रोसेस हेयर हो या फिर कर्ली हेयर हो, तो इन सब हेयर्स पर हमें कितने वेट रखना है गीले बाल या फिर ड्राई हेयर्स पर लगाना है, टेम्परेचर हमें कितना रखना है, सारा कुछ आप लोग को मिलेगा सेकंड वीडियो जो हमारा आने वाला है उसमें, जिसमें हम पूरा डिटेल में बताएंगे। तो जल्द ही आप लोग कमेंट्स करिए और बताइए कि आप लोग को वो वीडियो चाहिए कि नहीं, उस हिसाब से मैं आप लोग के लिए थ्योरी से रिलेटेड पूरा वीडियो लाऊंगा ताकि आप लोग अच्छी तरीके से समझ पाओ कि कौन से हेयर्स पर किस तरह से हमें हमारा प्रोडक्ट अप्लाई करना है, जो कि हमें एक अच्छा सा रिजल्ट मिले, एक स्ट्रेट लुक मिले। तो चलिए हम ईयर टू ईयर वाले सेक्शंस पर आ गए हैं और वहाँ पर भी हम एप्लीकेशन करना स्टार्ट कर दिए हैं। दोस्तों मेरा Instagram आईडी है हेयर स्टाइलिस्ट रोहित, अगर आप लोग ने अभी तक फॉलो नहीं किए तो जल्दी से जाइए फॉलो करिए, और Facebook पर भी मुझे आप लोग फॉलो करना स्टार्ट कर दीजिए, वहाँ पर भी मैं काफ़ी वीडियोज़ अपलोड करता रहता हूँ। Facebook पर है हमारा हेयर स्टाइलिस्ट रोहित, जो कि काफ़ी ज़्यादा लोग ने फॉलो किया है, आप लोग भी जाइए वहाँ फॉलो करिए, वहाँ पर भी मैं काफ़ी वीडियोज़ लेकर आते रहता हूँ। तो एप्लीकेशन किस तरह से करना है आप लोग देख रहे हो, पतले पतले सेक्शंस लेते हुए मैं एप्लीकेशन कर रहा हूँ और आप लोग को ध्यान देना है कि रूट में नहीं लगाना है, स्कैल्प छोड़ते हुए आप लोग को प्रोडक्ट अप्लाई करना है। और गीले बाल होने की वजह से हमारा जो प्रोडक्ट है बहुत ही अच्छी तरीके से बालों में पेनिट्रेट हो पा रहा है। और अब हम इसे रख देंगे थर्टी मिनट्स के लिए। हमारा प्रोसेस पूरा कंप्लीट हो चुका है। थर्टी मिनट्स बाद हम अभी इसे करेंगे ड्राई। तो किस तरह से ड्राई करना है आप लोग देखिए, और कूल ड्राई कितना करना है, कितना परसेंट हमें हीट ड्राई करना है, सारा कुछ आप लोग को आज के इस वीडियो में मिलेगा। तो चलिए हमारा थर्टी मिनट्स कंप्लीट हुआ। अब हम इसे कूल ड्राई फिलहाल कर रहे हैं। कूल ड्राई करके जो भी गीले वाले हैं उसे पहले अच्छी तरीके से सुखा लेंगे। जब हमें ऐसा लगने लगे कि हमारा जो भी वाइट हेयर्स वाले जो प्रोटीन दिख रहे हैं वो हमारे पूरे प्रोटीन दिखना बंद हो गए, यानी कि हमारे पूरे जो प्रोटीन है वो सूख चुके हैं, उसके बाद आप लोग को हीट देना है इस तरह से कोम करते हुए, टेंगल कोम से आप लोग को हीट देते हुए आप लोग को इस तरह से ब्रशिंग करना है। और ध्यान देना है कि हमारे क्लाइंट के स्कैल्प पर ये प्रोडक्ट या फिर ये हीट ना लगे।
तो दोस्तों जब आपके बाल अच्छी तरीके से पूरा ड्राई हो जाए तब आप लोग को स्टार्ट करना है आयनिंग। अब आयनिंग का टेम्परेचर कितना रखना है, आयनिंग कौन सा यूज़ करना है और किस तरह से आयनिंग करना है आप लोग को पूरा डिटेल में यहाँ पर देखने मिलेगा। तो आयनिंग हम लोग यूज़ करेंगे आइकोनिक का। आप लोग कोई भी फिलिप्स या फिर वेगा या फिर ऐसे जो भी होम केयर के लिए हम लोग यूज़ करते हैं वो आयनिंग नहीं यूज़ करना है। आप लोग को टिट्रेनियम आयनिंग यूज़ करना है। डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया हुआ है मैंने आयनिंग का, वहाँ से आप लोग लिंक क्लिक करिए और ऑनलाइन आप लोग आयनिंग मंगा सकते हो। तो आइकोनिक का आयनिंग यूज़ करिए। तो चलिए अब हम बात करते हैं टेम्परेचर पे। तो टेम्परेचर हमें कितना रखना है दोस्तों, टेम्परेचर आप लोग को हेयर्स देखकर रखना है, हेयर्स के अकॉर्डिंग। अगर ज़्यादा पतले और थिन हेयर हैं तो आप लोग 150 टू 180 के बीच में टेम्परेचर रखना है। अगर हेयर्स हेल्दी हैं, वर्जिन हेयर हैं तो आप लोग 200 टू 180 के आसपास आप लोग रख सकते हो। तो हमने यहाँ पर 200 का टेम्परेचर रखा है क्योंकि हेयर बहुत ही ज़्यादा वर्जिन हेयर है और हेयर काफ़ी ज़्यादा हेल्दी भी है। तो चलिए हम देखिए step by step पतले पतले सेक्शंस लेते हुए आयनिंग करते जा रहे हैं। तो जब आप लोग आयनिंग करोगे तो आप लोग को एक चीज़ हमेशा ध्यान देना है कि जब आप लोग फर्स्ट टाइम जब आयनिंग टच करते हो तो देख सकते हो आप लोग कि मैं एकदम हल्के से टच करते हुए पाँच से छः बार सात बार आप लोग को थोड़ा सा देख सकते हो कि आयनिंग कर रहा हूँ। देन उसके बाद में फिर मिडल तक मैं उसी तरह आयनिंग कर रहा हूँ। देन मिडल से लेकर एंड तक फिर मैं आयनिंग को ले रहा हूँ। तो आप लोग को ये रेपिटेशन कम से कम एक बार के बाल पे, एक बार के लेंथ पर पंद्रह से बीस बार करना है, क्योंकि जितना ही अच्छी तरीके से आयनिंग होगा वो उतना ही अच्छी तरीके से हमारा जो Keratin ट्रीटमेंट हमने यूज़ किया है वो अच्छी तरीके से बालों के क्यूटिकल के अंदर जाकर कोटेक्स में जाएगा, जहाँ पर कि हमारे हेयर्स को एक अच्छा सा Keratin देगा। और Keratin जो कि जैसे कि पता है कि हमारे बालों को हेल्दी रखता है और हमारे बालों के लिए बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी होता है, जो कि फ्रीजनेस ड्राइनेस को बहुत तरीके से दूर रखता है। तो आप लोग जितने अच्छी तरीके से आयनिंग करोगे आप लोग का क्यूटिकल लेयर्स ओपन होके कोटेक्स में बहुत ही अच्छी तरीके से प्रोटीन जा पाएगा। तो देख सकते हो हमने बैक साइड में हमारा आयनिंग कंप्लीट कर दिया है। ईयर टू ईयर पर भी सेम आप लोग को उसी तरह करना है। बहुत लोग को मैंने देखा है कि आयनिंग करते समय एक ही जगह पर आयनिंग रख देता है, जिसके वजह से वहाँ से वो हेयर्स ब्रेक हो जाते हैं और वन टू टू मंथ्स के बाद में वहाँ से हेयर ब्रेक होने स्टार्ट हो जाते हैं। तो आयनिंग का आप लोग को बहुत ही आराम से आयनिंग को पहले बालों पे रखना है और उसे हल्की तरीके से खाली पहले रूट से लेकर मिडल लेंथ तक हल्का सा आयनिंग देना है और देन उसके बाद में जब हमारा आयनिंग मशीन हेयर्स पर अच्छी तरीके से सेटअप बना ले फिर आप लोग को अच्छी तरीके से नीचे तक आयनिंग करना है। तो आप लोग को ये रेपिटेशन पंद्रह से बीस बार करना है। जितना ही ज़्यादा आयनिंग करोगे उतना ही बेहतरीन सा रिजल्ट आएगा। दोस्तों यहाँ तक आ चुके और वीडियो को अभी तक लाइक नहीं किए हो तो जल्दी से वीडियो को लाइक कर लीजिए, क्योंकि काफ़ी ज़्यादा नॉलेजेबल वीडियो आज का है और काफ़ी कुछ आप लोग को आज की इस वीडियो में सीखने मिला है कि हमें कितना हेयर्स पर, कितना वेट हेयर्स पर हमें प्रोटीन यूज़ करना है और आयनिंग किस तरह करना है, टेम्परेचर कैसे रहेगा और हमें मशीन कौन सा यूज़ करना है, सारा कुछ आप लोग को आज इस वीडियो में सीखने मिला है। और फाइनल रिजल्ट देखना आप लोग काफ़ी अमेजिंग सा आने वाला है। अगर आप लोग को और भी ज़्यादा नॉलेज चाहिए तो मेरा Instagram आईडी है हेयर स्टाइलिस्ट रोहित, लिंक आप लोग को डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। इसी तरह फाइनल जो लुक देख रहे हो उसी तरह के काफ़ी वीडियोज़ हैं जहां पर आप लोग को शॉर्ट्स वीडियो में काफ़ी कुछ एक्स्ट्रा नॉलेज देखने मिलेगा। और हाँ, Facebook पर भी मुझे फॉलो करिए, मेरा Facebook आईडी है हेयर स्टाइलिश रोहित, वहाँ पर भी जाकर आप लोग मुझे फॉलो कर सकते हो। वहाँ पर भी काफ़ी वीडियोज़ मैं अपलोड करते रहता हूँ। तो हमारा बैक साइड का और लेफ्ट साइड का दोनों का हमारा ईयर टू ईयर वाला सेक्शन कंप्लीट हो चुका है। अब हम आ चुके हैं बैक साइड में, लेफ्ट साइड के बैक साइड में, और वहाँ पर भी देख सकते हो आप लोग कि मैं किस तरह से आयनिंग कर रहा हूँ। दोस्तों अगर आप लोग को हेयर कलर से रिलेटेड या फिर hair treatment से रिलेटेड या फिर हेयर कट से रिलेटेड जो भी डाउट है आप लोग मुझे Instagram पे मैसेज करिए, वहाँ पर मैं बहुत जल्दी आप लोग को रिप्लाई कर पाता हूँ, क्योंकि वहाँ पर मैं काफ़ी ज़्यादा एक्टिव रहता हूँ। तो आप लोग को जो भी वीडियो से रिलेटेड डाउट रहे उस वीडियो का स्क्रीनशॉट निकालिए और मुझे सेंड करिए और मुझे आप लोग क्वेश्चन करिए, जिससे कि मुझे पता चले कि आप लोग को किस रिलेटेड क्वेश्चन से आप लोग को आंसर देना है, आप लोग का डाउट क्या है वो मुझे पता चले। तो स्क्रीनशॉट निकालिए और मुझे फिर शेयर करिए और फिर आप लोग का जो भी डाउट है वो नीचे मैसेज करिए। तो देख सकते हो फाइनल रिजल्ट कितना अमेजिंग है। तो अभी मैं फ़िलहाल वॉश नहीं किया हूँ, मैं इसे वॉश करके दिखाऊंगा। तुरंत वन डे में वॉश करना है इसे। बहुत जो, जो बहुत सारे Keratin आते हैं उसे आप लोग को तीन डेज़ या फिर फोर डेज़ बाद वॉश करना रहता है, बट ये हमें वन डे में ही वॉश करके फाइनल रिजल्ट दिखाना है। तो मैं आप लोग को दिखाता हूँ वन डे फाइनल रिजल्ट। आप लोग को जब इसे वॉश करना है तो वॉश करने के बाद पहले अच्छे तरीके से पानी से पूरा वॉश कर लेना है। Then उसके बाद में आप लोग को शैम्पू नहीं यूज़ करना है, यहाँ पर सिर्फ कंडीशनर यूज़ करना है। होम केयर के लिए आप लोग शैम्पू और कंडीशनर Keratin ट्रीटमेंट का ही दोगे, चाहे वो कोई भी Keratin ट्रीटमेंट का हो, बस सल्फर फ्री होना चाहिए। क्योंकि Keratin ट्रीटमेंट हम लोग इसलिए सजेस्ट करते हैं क्योंकि Keratin ट्रीटमेंट का जो शैम्पू और कंडीशनर होता है उसमें सल्फर बिल्कुल भी नहीं होता है, जिसकी वजह से हमारा जो प्रोडक्ट यूज़ किया हुआ है वो हमारे बालों से जल्दी निकलता नहीं है। इसीलिए हम लोग sulphur free shampoo conditioner use करने के लिए हमारे क्लाइंट को कहते हैं। तो जब भी Keratin या फिर बोटॉक्स ट्रीटमेंट कराओ तो आप लोग हमेशा Keratin ट्रीटमेंट का ही शैम्पू कंडीशनर यूज़ करो। और टॉवल ड्राई करने के बाद में जब शैम्पू कंडीशनर हो जाए तब आप लोग को सीरम यूज़ करना है और सीरम यूज़ करने के बाद ही आप लोग को कोम करना है। तो गीले बाल पर ही आप लोग को सीरम यूज़ करना है। बहुत लोग कंफ्यूज हो जाते हैं कि सूखे बाल में यूज़ करना है या गीले बाल में। तो मैं आप लोग को बता दूं कि पहले जब शैम्पू कंडीशनर हो जाए तब आप लोग को पहले गीले बाल में भी यूज़ करना है अच्छी तरीके से। जब सीरम आप गीले बाल में यूज़ कर लो तो अच्छे तरीके से कोम करने के बाद जब आप लोग के बाल सूख जाए या फिर आप लोग ड्रायर कर लो तो सूखे बाल पर भी आप लोग सीरम यूज़ कर सकते हो। तो इसका मतलब ये है कि आप लोग गीले और सूखे दोनों बालों में आप लोग सीरम यूज़ कर सकते हो। तो सबसे पहले टैंगल फ्री करने के लिए आप लोग को गीले बाल में तो कंपलसरी है कि सीरम यूज़ करना ही है। सीरम लगाए बिना आप लोग को कोम नहीं करना है। और उसके बाद में मेंटेनेंस के लिए आप लोग को ध्यान देना है कि आप लोग कहीं यहाँ वहाँ बैठते समय आप लोग के बैक साइड में आप लोग का जो हेयर है वो दबना नहीं चाहिए, कान के पीछे हेयर्स नहीं लेना है और हेयर्स को ओपन रखना है, क्लिपिंग नहीं करना है। तो देख सकते हो सीरम लगाने के बाद में मैं पैंडल ब्रश कर रहा हूँ अच्छी तरीके से। पैंडल ब्रश करने के बाद में आप लोग को अच्छी तरीके से ड्रायर कर लेना है। अब ड्रायर किस तरह से करना है वो भी एक टेक्निक है। आप लोग को ये नहीं कि ब्लास्ट ड्राई कर दिए या फिर किसी तरह से भी ड्राई कर दिए, जी नहीं, हम आइकोनिक का ही ड्रायर यूज़ कर रहे हैं। और ड्रायर आप लोग को यूज़ करना है ऊपर से नीचे की तरफ से आइनिंग। देखिए मैं किस तरह से ड्रायर कर रहा हूँ।
इसी तरह से आप लोग को ब्लो ड्राई करना है। स्ट्रेट ब्लो ड्राई हो जाने के बाद जब बाल अच्छे तरीके से सूख जाए तब आप लोग को ड्राई हेयर पर भी आप लोग सीरम यूज़ कर सकते हो। तो सीरम तो मैं आप लोग को सजेस्ट करूंगा कि स्ट्रिक्स का ही यूज़ करिए, क्योंकि बहुत ही कम प्राइस में मिलता है और क्वांटिटी भी काफ़ी ज़्यादा अच्छी मिलती है और रिजल्ट भी काफ़ी बेहतरीन मिलता है। तो देख सकते हो कि जब मैंने गीले बाल थे तभी भी मैंने सीरम यूज़ करके टैंगल फ्री किया और ड्राई हो जाने के बाद भी मैं सीरम यूज़ कर रहा हूँ। तो दोनों टाइम आप लोग सीरम यूज़ कर सकते हो। और ये है हमारा फाइनल रिजल्ट। बाल देख सकते हो कि कितने ज़्यादा शाइनी और कितने ज़्यादा हेल्दी दिख रहे हैं। आप लोग को कैसा लगा कमेंट्स करके बताना। ऐसा लग रहा है कि एकदम स्ट्रेटनिंग वाला लुक आया है। तो इसी तरह आप लोग Keratin करिए जिस तरह से मैंने पूरा प्रोसेस बताया है, और आप लोग कमेंट्स करके बताना कि आप लोग को ये वीडियो कैसा लगा। और Keratin के ऊपर जो भी कलर से रिलेटेड या फिर रे प्रोसेस वाले हेयर्स या फिर डैमेज हेयर्स पर किस तरह से हमें Keratin करना है उसके बारे में पूरा डिटेल में वीडियो चाहिए तो आप लोग मुझे कमेंट्स करिए, मैं पूरा थ्योरी उसके लिए लेकर आने वाला हूँ। और वीडियो को लाइक कर लेना, पहली बार विजिट किया हो तो सब्सक्राइब कर लेना, और ज़्यादा से ज़्यादा हो सके जिसे भी Keratin से रिलेटेड डाउट है उसे शेयर करना। तो चलिए इसी तरह आप लोग अपना प्यार बनाए रखिए, हम भी आप लोग के लिए नए नए हेयर कट से रिलेटेड, hair treatment से रिलेटेड वीडियोज़ लाते रहेंगे। आप लोग भी पूरा वीडियो लास्ट तक देखते जाइए ताकि आप लोग को पूरा वीडियो समझ में आए और डाउट कोई भी ना रहे। और हाँ, Instagram आईडी और Facebook पर फॉलो ज़रूर करना। जो भी डाउट हो मुझे Instagram पर मैसेज करना, स्क्रीनशॉट निकालना जो भी वीडियो से रिलेटेड डाउट है और मुझे सेंड करना, ताकि मुझे समझ में आए कि आप लोगों को क्या डाउट है। तो चलिए इसी तरह मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए अपना ख्याल रखिए। Bye bye, take care.